अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए पिक अ कार्ड रीडिंग। आज की पिक अ कार्ड रीडिंग का टॉपिक है उन्होंने आपको क्यों ब्लॉक किया। और यहाँ पर देखिए, हम सिर्फ सोशल मीडिया पे ब्लॉक की बात नहीं कर रहे हैं, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आपके पार्टनर की तरफ से आपको एक ब्लॉक सी एनर्जीज महसूस होती हैं। जैसे कि होता है ना, कभी-कभी हमारी फिजिकल लेवल पे बातचीत हो रही होती है लेकिन मेंटल इमोशनल लेवल पे पार्टनर की तरफ से एक ब्लॉक हम महसूस करते हैं, या कितनी बारी मेंटल इमोशनल लेवल पे हम कनेक्टेड होते हैं लेकिन फिजिकल लेवल पे पार्टनर की तरफ से एक ब्लॉक हम महसूस करते हैं। जैसे कि एनर्जी लेवल्स थोड़े से मिसिंग होते हैं, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग होता है, या फिर लिटरली अगर सोशल मीडिया पे आपको उन्होंने ब्लॉक किया, या फिर से मैं कहूँगी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक ब्लॉक वाली, एक डिस्टेंट वाली, एक जैसे बोलते हैं ना कि दूरी सी बनाने वाली एनर्जीज पार्टनर की तरफ से आप महसूस कर रहे हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। ये एक टाइमलेस रीडिंग है, तो जब भी, भी ये सवाल आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके सवाल का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। एंड जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, मेरे सामने यहाँ पर तीन पाइल्स हैं। आपको इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है और पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is birth month. तो सबसे पहले इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखते हैं और यहाँ पर देखिए, इंट्यूटिव मेथड से अगर आप पाइल सिलेक्शन करना चाहते हैं तो पाइल वन के लिए Wooden Stand है, पाइल टू के लिए Sage है, पाइल थ्री के लिए Agarbatti Stand है। आपने आंखें बंद करनी है, अपने रिलेशनशिप को विजुलाइज करना है और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है उसको आपने चूज़ कर लेना है। आपने शेप से, कलर से बायस नहीं होना है। एंड अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है तो आप बर्थ मंथ के हिसाब से भी पाइल को चूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपका बर्थ मंथ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से एक है, आपके लिए पाइल वन है। अगर आपका बर्थ मंथ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से एक है, आपके लिए पाइल टू है। अगर आपका बर्थ मंथ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से एक है, आपके लिए पाइल थ्री है। एंड आई होप कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. तो चलिए जी, अब आपकी रीडिंग शुरू करते हैं, देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं, उन्होंने आपको क्यों ब्लॉक किया है। अगर आपने पाइल वन यानी कि Wooden Stand को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन की कार्ड्स क्या कहते हैं। आपके पार्टनर ने आपको क्यों ब्लॉक किया? और मैंने इंट्रो में बहुत क्लियरली बताया था, यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया में ब्लॉक की बात नहीं कर रहे हैं। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक ब्लॉक वाली एनर्जीज अगर आपको आपके पार्टनर से महसूस होती हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इसमें हम ये भी देखेंगे कि उनके क्या नेक्स्ट एक्शंस रहेंगे। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ मैं आपको यही बताना चाहूँगी कि आपके पार्टनर के मन में आपके लिए बहुत प्यार है, क्योंकि नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहीं विश कम ट्रू की बात करता है tarot में, यानी कि आपके पार्टनर के लिए आप वो विश हैं, आप वो डिज़ायर हैं जो वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। और I know अब आप सोच रहे होंगे कि अगर ऐसा है तो मैम ऐसे ब्लॉक वाली एनर्जीज क्यों आपको महसूस हो रही हैं। देखिए, रिलेशनशिप्स को हम बोलते हैं कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड होते हैं बिकॉज रिलेशनशिप्स में white and black, black and white नहीं होता है। हर तरीके के लोग होते हैं और हर तरीके की एनर्जीज होती हैं। कई लोग बहुत ही ओल्ड स्कूल होते हैं, कई लोग बहुत ही मॉडर्न होते हैं अपने विचारों में, कई लोग एक ही पार्टनर के साथ रहना पसंद करते हैं और कई लोग एक से ज़्यादा लोगों के साथ बातचीत करने में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं या फिर उनका एक वैसा बिहेवियर होता है। तो देखिए, यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते हैं कि आपके पार्टनर के मन में अगर आपके लिए बहुत प्यार है तो बस वो सिर्फ आपसे ही बात करें। हो सकता है कि उनका नेचर ऐसा है जहाँ पे ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करना या फिर सोशलाइज करना उनको पसंद हो, क्योंकि देखिए यहाँ पे नॉन मोनोगमस का कार्ड कहता है कि आपके अलावा और भी लोगों से वो कनेक्ट करना चाहते हैं, या फिर हो सकता है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम में वो और भी ऑप्शंस को या फिर और भी रिलेशनशिप्स को एक्सप्लोर करना चाहते हैं। लेकिन फिर से मैं कहूँगी उनके मन में आपके लिए प्यार है, ये बहुत ही क्लियरली यहाँ पर कार्ड्स बता रहे हैं। यहाँ पे पैशन का भी कार्ड है एंड सेवन ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड है। पैशन का कार्ड बहुत पैशनेट एनर्जीज की बात करता है और सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड देखिए एक दो चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। सबसे पहली चीज़ की हो सकता है कुछ इश्यूज, कुछ मसले वो फेस कर रहे हों आपके साथ रिलेशनशिप से रिलेटेड। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप दोनों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, कुछ लोगों के लिए रिलीजन, सोसाइटी या फिर इस तरीके के इश्यूज, मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए देखिए अगेन कोई भी आ, एक इश्यूज, प्रॉब्लम्स वो फेस करते हुए दिख रहे हैं। कभी-कभी फैमिली इतनी राज़ी नहीं होती है या फिर स्टेटस का डिफरेंस होता है। तो देखिए किसी भी लेवल पे कुछ इश्यूज, कुछ मसले वो फेस कर रहे हैं और अगर हम डीपर लेवल के लिए उनकी एनर्जीज़ को जानना चाहें तो वो एफर्ट लेना चाहते हैं, वो हर चीज़ को ओवरकम करके आपके साथ रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं।
बहुत एक will power, determination के साथ चीज़ों को डील करना चाहते हैं। और अभी देखिए अगर एक ब्लॉक वाली एनर्जीज आप उनकी तरफ से महसूस कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि ऐसा वो नहीं कर रहे हैं। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक एंडिंग बिगनिंग आप दोनों के बीच में या तो हो गई है या फिर वैसी सी एक सिचुएशन रह रही है और कहीं काफ़ी डिफ़िकल्ट ये एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे नॉट इनफ का कार्ड कहता है कि आपके पार्टनर को जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है कहीं वो इनफ नहीं लगता हुआ दिख रहा। आप देखिए फिर से मैं कहूँगी सब पाइल वन के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है तो उसकी वजह से ही कभी-कभी होता है ना, ना तो मिल सकते हैं ना ही you know physical level पे इंटरैक्ट कर सकते हैं, तो ये एक नॉट इनफ वाला सिनेरियो रह सकता है कि भाई उनको लग रहा है कि भाई जो भी रिलेशनशिप में चल रहा है वो उनके लिए इनफ नहीं है। और यहाँ पे मैंने सिर्फ और सिर्फ एक सिनेरियो, एक एग्जाम्पल बताया। कुछ के लिए हो सकता है आपकी फैमिली में रिस्ट्रिक्शंस है, कुछ के लिए हो सकता है आपके पार्टनर की फैमिली में रिस्ट्रिक्शंस हैं। फिर से देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन नॉट इनफ वाली एक एनर्जी रहती हुई दिख रही है जहाँ पे जितना वो चाहते हैं उतना वो आपसे नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं। अगेन रीज़न सब पाइल वन के लिए डिफर करेंगे और इसीलिए शायद एक फ्रस्ट्रेशन वो रिलेशनशिप में महसूस कर रहे थे या फिर कर रहे हैं। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है frustrated in relationship, lack of confidence, self sabotage and fear, ego issues, jealousy. तो किसी लेवल पे एक जेलेसी भी वो महसूस कर रहे थे, कर रहे हैं। ईगो इश्यूज भी आप दोनों के बीच में रह रहे हैं एंड सेल्फ सेबोटाज भी उनकी तरफ से आपकी तरफ से रह रहा है। और यहाँ पे देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी कहीं एक विक्टिम कॉन्शियसनेस वाली एनर्जीज की बात करता है। कभी-कभी हमें लगता है ना हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, और हम बहुत ज़्यादा सेल्फ सेबोटाज मतलब सेल्फ को ही लेके क्रिटिकल, जजमेंटल, एनालिटिकल हो जाते हैं। तो हो सकता है पाइल वन आप हो रहे थे जिसकी वजह से वो परेशान हो गए, या फिर वो ऐसा महसूस कर रहे हैं जिसकी वजह से इतना आपके लिए उनके मन में प्यार होने के बावजूद भी किसी लेवल पे किसी तरीके से एक ब्लॉक वाली एनर्जीज उनकी तरफ से रह रही हैं। और देखिए यहाँ पर अनसर्टेन का कार्ड है जो कि बहुत ही क्लियरली कहता है जो भी सर्कमस्टांसेस हैं, जो भी सिचुएशन है, कहीं वो बहुत श्योर नहीं हो पा रहे हैं रिलेशनशिप को लेकर। अब देखिए एक दो एग्जाम्पल बताऊं तो हो सकता है कि उनको ऐसा लगता हो कि भाई आप दोनों का कोई फ्यूचर नहीं है, पता नहीं you know relationship आगे बढ़ भी पाएगा नहीं बढ़ पाएगा, यानी कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस की तरफ से एक अनसर्टेनिटी है।
और कुछ के लिए हो सकता है कि वो अपने माइंड में अनसर्टेन है कि भाई आज तो बहुत एक प्यार महसूस कर रहे हैं और वो श्योर नहीं हो पा रहे हैं कि भाई फ्यूचर में भी वो एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस करेंगे नहीं करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो भी दो सिनेरियोज मेरे माइंड में आए मैंने आपसे शेयर किया। किसी भी तरीके की एक अनसर्टेनिटी या तो इस रिलेशनशिप में रह रही है और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पाइल वन पीछे आप अनसर्टेन हो रहे थे, आप श्योर नहीं हो रहे थे और इस वजह से कहीं वो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो गए, वो थोड़ा सा परेशान हो गए, या ये अनसर्टेन वाली एनर्जीज उनकी तरफ से भी हो सकती हैं। ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। एक्टिंग क्रेजी का कार्ड कहता है या तो आप थोड़ा सा अजीब सा बिहेव कर रहे थे या फिर उनका बिहेवियर अजीब सा हो रहा था सिचुएशन सर्कमस्टांसेस की वजह से, और उन्होंने सोचा कि थोड़ा सा डिस्टेंस क्रिएट करना या फिर थोड़ा सा दूरी बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइम पे, नहीं तो फिर चीज़ें और ज़्यादा बिगड़ जाएंगी, चीज़ें और ज़्यादा ख़राब हो जाएंगी। तो फिर से मैं कहूँगी एक्टिंग क्रेजी का कार्ड कहता है कि उनको ऐसा लग सकता है कि भाई या तो सॉरी वो एक अजीब तरीके से बिहेव कर रहे थे, बहुत क्रेजी हो रहे थे चीज़ों को लेकर, और फिर से मैं कहूँगी उनको ऐसे लगा कि बस थोड़ा सा गैप ले लो नहीं तो फिर बिगड़ जाएंगी, या फिर आप ऐसा बिहेव कर रहे थे और इसलिए उन्होंने एक गैप लिया, उन्होंने थोड़ा सा अपने आप को दूर किया आपसे या फिर किसी भी लेवल पे ब्लॉक किया। और यहाँ पे देखिए मिस्टेक का भी कार्ड है, तो हो सकता है कि उनकी तरफ से कोई गलती हुई या आपकी तरफ से कोई गलती हुई और उस गलती को वो नहीं भूल पा रहे हैं, उस गलती को वो माफ़ नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए ये गलती, ये मिस्टेक भी सब पाइल वन या फिर उनके पार्टनर के लिए डिफर करेगी। फिर से एक बार क्लियर कर दूं, कुछ पाइल वन से हो सकता है गलती हुई जो कि आपके पार्टनर नहीं माफ़ कर पा रहे हैं, नहीं उसको इग्नोर कर पा रहे हैं। कुछ पाइल वन के पार्टनर की तरफ से कोई गलती हुई जिसको लेकर you know आपके पार्टनर ही खुद को नहीं फॉरगिव कर पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं। एंड यहाँ पर देखिए गुड इंटेंशंस का कार्ड कहता है कि जो भी हो रहा है उन्होंने आपको ब्लॉक जाहिर सी बात है करा है, क्योंकि यही हमारा टॉपिक है और इसी चीज़ को हम देख भी रहे हैं, लेकिन उनके इंटेंशंस आपके लिए ठीक हैं, यानी कि उनके मन में आपके लिए कोई मलाल नहीं है, कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी ख़राब नहीं है। वो आपसे किसी लेवल पे मैं कहूँगी गुस्सा भी नहीं है, नाराज़ भी नहीं है। और यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है इनफैक्ट उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार है, बहुत लव है और कहीं आपको मिस भी करते हैं, क्योंकि फोटोग्राफ का card, looking at your photos, missing you, nostalgia, making new memories, तो कहीं you know आपको बहुत मिस भी करते हैं, आपको बहुत याद भी करते हैं और उनको ऐसा लगता है कि ये कार्मिक रिलेशनशिप है।
कुछ ना कुछ तो आपका और उनका बहुत पास्ट लाइफ कोई कर्मा है जिसकी वजह से इतना लव होने के बावजूद भी कहीं चीज़ें राइट डायरेक्शन में नहीं जा रही हैं, आप दोनों के बीच में इश्यूज हो रहे हैं, मसले हो रहे हैं। और देखिए हाल फिलहाल हो सकता है कि कोई फीमेल भी हैं उनकी लाइफ में। अब ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, कुछ के लिए उनकी मदर हो सकती हैं, कुछ के लिए उनकी सिस्टर हो सकते हैं, कुछ के लिए कोलीग, अगेन कोई भी फीमेल हो सकती हैं जो उनको किसी लेवल पे इन्फ्लुएंस कर रही हैं। ये फीमेल काफ़ी प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होती हुई दिख रही हैं, जिनके लिए मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। नहीं तो ये आपके पार्टनर भी हो सकते हैं जिनके लिए अभी फ़िलहाल career, professional front, money, materialistic, tangible चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रह रही हैं। तो फिर से देखिए नटशेल में मैं आपको बताऊं, आपके पार्टनर के मन में बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है आपके लिए, बहुत पैशनेट हैं और आपको मिस भी करते हैं, उनके इंटेंशंस बहुत प्योर हैं आपके लिए। और रीज़न अगर हम देखें ब्लॉक करने का तो देखिए एक अनसर्टेनिटी रहता हुआ दिख रहा है और जो भी हो रहा है वो कहीं इनफ नहीं है, वो सेटिस्फाइड नहीं है। अब यहाँ पे सर्कमस्टांसेस रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, कोई भी चीज़ रिस्पॉन्सिबल हो सकती है जिसकी वजह से वो सेटिस्फेक्शन नहीं महसूस कर रहे हैं। कोई गलती आपसे हुई, उनसे हुई, जिसकी वजह से एक क्रेजी सा बिहेवियर आपका रह रहा था, उनका रह रहा था और इसलिए उन्होंने ब्लॉक किया। तो यहाँ पर उनकी तरफ से गुस्सा नहीं है, उनकी तरफ से नाराज़गी नहीं है, उनकी तरफ से कोई भी आपके लिए बुरा ख्याल या गलत you know एक सोच नहीं है ब्लॉक करने के पीछे। एंड यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का भी कार्ड कहता है कि वो आपको मिस करते हैं और ये कार्ड है कि उनके क्या नेक्स्ट एक्शंस होंगे। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी मिस करते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बहुत कोई एक कॉन्क्रीट वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए। कभी कभार मैसेज कर लिया, बातचीत कर ली, that is a different thing, but कोई बहुत सॉलिड कॉन्क्रीट एक्शन इनिशिएटिव्स वो नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। नॉन मोनोगमस का कार्ड कहता है कि आपके अलावा और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए कुछ पाइल वन के पार्टनर के लिए सिंपली आपसे अपने माइंड को हटाने के लिए, डाइवर्ट करने के लिए हो सकता है वो ऐसा कर रहे हों और लोगों से मिल रहे हों और लोगों से कनेक्ट कर रहे हों। और कुछ के लिए हो सकता है कि उनका नेचर है जहाँ पर वो लोगों के साथ बातचीत करना बहुत पसंद करते हैं, उनको लोगों के साथ इंटरैक्ट करना, सोशलाइज करना बहुत पसंद है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। तो ये था पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग। एंड मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
अगर आपने पाइल टू यानी कि Sage को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मंथ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके पार्टनर ने आपको क्यों ब्लॉक किया। और मैंने इंट्रो में आपको बताया था कि यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया में ब्लॉक करने की बात नहीं कर रहे हैं, इसके अलावा भी किसी भी लेवल पे अगर आपको आपके पार्टनर की तरफ से एक ब्लॉक वाली एनर्जीज महसूस होती हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है। और यहाँ पे देखिए हम एक दो चीज़ें देखेंगे। सबसे पहली चीज़ हम देखेंगे कि रीज़न क्या है आपको ब्लॉक करने का। सेकेंडली हम देखेंगे उनकी क्या एनर्जीज हैं आपके लिए, एंड थर्डली हम देखेंगे कि उनके क्या नेक्स्ट एक्शंस रहेंगे। तो सबसे पहले हम देखें कि उन्होंने क्यों ब्लॉक किया। तो यहाँ पर देखिए फियर ऑफ कमिटमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि उनको कमिटमेंट से डर लगता है, वो कहीं हो सकता है लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप से डरते हैं। अब यहाँ पर सब पाइल टू के पार्टनर के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कितनी बारी हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस ऐसे होते हैं जिसकी वजह से रिलेशनशिप में अगर हम बहुत अच्छा भी फील कर रहे हैं, हम बहुत एंथुजियास्टिक हैं, बहुत एक्साइटेड हैं, तो भी कहीं you know हम हंड्रेड परसेंट अपना नहीं दे पाते हैं, क्योंकि यहाँ पे सन का कार्ड बहुत ही क्लियरली उनकी तरफ से एक बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आपके लिए होने की बात करता है, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन भी आपके लिए रहने की बात करता है। लेकिन फिर भी देखिए अगर वो आपको किसी भी लेवल पे ब्लॉक कर रहे हैं तो यहाँ पे फियर ऑफ कमिटमेंट बहुत ही क्लियरली अगेन मैं कहूँगी कि कह रहा है उनको कमिटमेंट से डर लगता है, वो कहीं एक सीरियस कनेक्शन से डरते हैं। कई बारी पेरेंट्स का रिलेशनशिप अच्छा नहीं होता तो भी बच्चे कहीं उस तरीके से कमिटमेंट नहीं दे पाते हैं। तो जो भी दो एक रीजंस मेरे माइंड में आए you know fear of commitment होने के, मैंने आपको बताया। सब पाइल वन के पार्टनर के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं क्यों वो कमिटमेंट से डरते हैं, क्यों वो लॉन्ग टर्म एक कनेक्शन से डरते हैं, बट ये एक रीज़न बहुत क्लियरली उनकी तरफ से रहता हुआ दिख रहा है अभी हाल फिलहाल आपको ब्लॉक करने के लिए। एंड यहाँ पे पिक्की का कार्ड कहता है शायद वो बहुत ज़्यादा चूजी हैं, बहुत ज़्यादा पिक्की हैं, जल्दी जल्दी you know वो डिसीजंस नहीं लेते हैं रिलेशनशिप को लेकर। उनको लगता है कि अच्छे से एक्सप्लोर करें, अच्छे से मिलें पहले, अच्छे से इंटरैक्ट करें और तब रिलेशनशिप को आगे लेकर जाएं। और हो सकता है आप सीरियस हो रहे हैं या फिर कोई भी और रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से उन्होंने आपको ब्लॉक किया। तो फिर से देखिए पिकी का कार्ड कहता है कि बहुत चूजी हैं, बहुत डिसीजन चॉइस लेने में उनको टाइम लगता है और बहुत अच्छे से पहले अपने ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते हैं, या फिर, फिर से मैं कहूँगी बहुत ज़्यादा पिकी और चूज़ी हैं।
यहाँ पे इंडिपेंडेंट का कार्ड कहता है कि अभी हो सकता है वो मेंटली रिलेशनशिप के लिए प्रिपेयर्ड नहीं है, रेडी नहीं है, वो थोड़ा सा अपने लिए स्पेस चाहते हैं या फिर इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं। इमोशनली, मेंटली, फिजिकली किसी के ऊपर भी बियॉन्ड द पॉइंट डिपेंडेंट नहीं होना चाहते हैं। और हो सकता है कि इस रिलेशनशिप में किसी लेवल पे एक डिपेंडेंसी आ रही थी। कितनी बारी देखिए, अगर कोई इंसान डिपेंडेंट नहीं होना चाहता है और उसको खुद ही लगना लगता है कि भाई वो इतना अटैच हो रहे हैं, इतना एक लव महसूस कर रहे हैं कि वो इमोशनली, मेंटली, फिजिकली डिपेंडेंट हो रहे हैं, तो थोड़ा सा विड्रॉ कर लेते हैं, थोड़ी सी एक बैक सीट ले लेते हैं। एंड दैट डजेंट मीन कि वो आपको प्यार नहीं करते हैं, उनके मन में फीलिंग्स नहीं है। फिर से मैं कहूँगी द सन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपको लेकर बहुत पॉजिटिव हैं, एंथुजियास्टिक हैं, एक्साइटेड हैं। लेकिन अगेन अगर हम रीजंस को देखें तो कमिटमेंट से डरते हैं, बहुत पिकी हैं, थोड़ा टाइम लगाते हैं लॉन्ग टर्म, या लॉन्ग टर्म तो मैं नहीं कहूँगी, बहुत मेजर डिसीजंस और चॉइसेस लेने में। इंडिपेंडेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली अगेन कहता है कि वो डिपेंडेंट नहीं होना चाहते हैं और हो सकता है पीछे जो भी आप दोनों के बीच में रह रहा था वो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे थे, वो एकदम से डर गए कि कहीं ये ना हो कि ये डिपेंडेंसी उनकी बढ़ जाए और फिर वो कहीं बैक स्टेप ना ले पाएँ, या फिर पाइल टू आप उनके ऊपर डिपेंडेंट हो रहे थे और वो डर गए कि कहीं ये रिलेशनशिप बहुत सीरियस ना हो जाए, क्योंकि अभी एक सीरियस रिलेशनशिप के लिए मेंटली वो रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे टॉकिंग फेस का कार्ड कहता है अभी सिर्फ वो आपसे बातचीत करके आपको एक्सप्लोर करना चाहते हैं, आपके साथ और इंटरेक्शंस करना चाहते हैं। यहाँ पर हुकअप का कार्ड कहता है शायद you know हल्की फुल्की एक फिजिकल इंटीमेसी चाहते हैं और एक फिजिकल लेवल पे भी आपको एक्सप्लोर करना चाहते हैं। या फिर हो सकता है कि सिंपल एक हुकअप आप दोनों के बीच में हुआ था जिसकी वजह से आप लोग कनेक्ट हुए और हो सकता है आप सीरियस हो गए उनको लेकर या फिर वो सीरियस हो गए और अभी वो रेडी नहीं है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया रिलेशनशिप के लिए, तो इसलिए उन्होंने थोड़ा सा विड्रॉ किया, इसलिए you know किसी भी लेवल पे उन्होंने आपको ब्लॉक किया। एंड अब देखिए उनकी क्या एनर्जीज हैं, तो यहाँ पे द बटरफ्लाई का कार्ड कहता है कि वो रिलेशनशिप को अभी और ज़्यादा अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, वो कहीं एक्सप्लोर करना चाहते हैं, उसके बाद ही नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। सनग्लासेस का कार्ड कहता है watching, looking, stalking, gaslighting and focusing out. तो कहीं देखिए आपको स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, पूरी नज़र है, लेकिन चोरी छुपे आपको देख रहे हैं, चोरी छुपे आप पे आप पे एक नज़र रखते हुए दिख रहे हैं। हैंड ऑफ कार्ड्स का कार्ड देखिए रीज़न की बात करता है कि वो बहुत प्लान्ड वे में आगे बढ़ना चाहते हैं, ऐसे नहीं कि कुछ भी बिना सोचे समझे वो करें या फिर रिलेशनशिप को बिना अच्छे से एक्सप्लोर करें, अच्छे से चीज़ों को एनालाइज करके वो नेक्स्ट स्टेप में चीज़ों को लेकर जाएं। तो यहाँ पे देखिए हैंड ऑफ कार्ड्स का कार्ड कहता है take a risk, take a chance, being strategic. तो कहीं ऑप्शंस भी इसमें लिखा हुआ है, तो कहीं you know अच्छे से चीज़ों को समझना चाहते हैं और जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा था, कहीं उनको ऐसे लग रहा था कि बहुत जल्दी हो रहा है, बहुत एक उनको टाइम नहीं मिल रहा है चीज़ों को समझने के लिए और इसलिए हो सकता है उन्होंने विड्रॉ किया या फिर किसी भी लेवल पे आपको ब्लॉक किया। और यहाँ पे टेक अ चांस मतलब उनको ऐसा लगता है कि इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए उनको कुछ रिस्क लेने पड़ेंगे, उनको कुछ चांसेस लेने पड़ेंगे, उनको किसी लेवल पे एक जुआ या गैम्बल खेलना पड़ेगा और हो सकता है कि मेंटली अभी वो इस रिस्क को लेने के लिए रेडी नहीं है, चांस को लेने के लिए रेडी नहीं है। सन का कार्ड मैंने आपको बताया कि बहुत आपके बारे में पॉजिटिव सोचते हैं एंड यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपके साथ ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाहते हैं, ज़्यादा मिलना चाहते हैं, हो सकता है वेकेशन पे जाना चाह रहे हों या फिर you know in general ही आपके साथ एक टुगेदरनेस तो चाह रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि कोई चीज़ उनको हर्ट भी लगी करी हो। यहाँ पे थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है या तो वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, छोटी-छोटी सी बातों को दिल पे लगा लेते हैं, या आप बहुत सेंसिटिव हैं और ये एक रीज़न उनकी तरफ से है कि भाई आप हर्ट ना हो जाएं या फिर वो हर्ट ना हो जाएं, या फिर आपकी लाइफ में कोई और है या उनकी लाइफ में आपके अलावा कोई और है। कुछ पाइल टू के लिए थर्ड पार्टी की भी एक इन्वॉल्वमेंट रहती हुई दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो थर्ड पार्टी की बात करता है। तो सबके लिए मैं नहीं कहूँगी कि थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन कुछ के लिए हो सकती है। लेकिन ये डेफिनेटली मुझे रहता हुआ दिख रहा है, या तो आप बहुत सेंसिटिव हैं या फिर वो बहुत सेंसिटिव हैं और कहीं ये एक बहुत बड़ा रीज़न रहता हुआ दिख रहा है। एंड फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि वो चीज़ों को बहुत अच्छे से समझना चाहते हैं, एनालाइज करना चाहते हैं, एक प्रॉपर प्लानिंग स्ट्रैटेजी के साथ चीज़ों को आगे लेकर जाना चाहते हैं। और हो सकता है वो खुद ही या तो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे थे, यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है, या आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे थे और उनको लगा कि ऐसे तो फिर वो चीज़ों को नहीं एक्सप्लोर कर पाएंगे, अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। बहुत ज़्यादा ही एक बहुत जल्दी क्लोजनेस आप दोनों के बीच में आ रही थी। और यहाँ पे देखिए इंडिपेंडेंट का कार्ड कहता है अभी वो नहीं आपके ऊपर डिपेंडेंट होना चाहते हैं या फिर आप उनके ऊपर डिपेंडेंट हो रहे थे और वो इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। तो ये रीजंस उनकी तरफ से रहते हुए दिख रहे हैं। नेक्स्ट स्टेप्स की बात करें तो देखिए बहुत कुछ कॉन्क्रीट लेवल पे बहुत जल्दी उनकी तरफ से एक एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। हुकअप का कार्ड कहता है कि हाँ कभी कोइंसिडेंटली मिल गए या फिर अचानक से मिल गए और एक फिजिकल इंटीमेसी हो गई, बातचीत हो गई, that is a different thing. But उनकी तरफ से एक प्लान्ड या फिर बहुत कोई solid concrete action initiatives near future में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
अगर आपने Pile 3 यानी कि अगरबत्ती के स्टैंड को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मंथ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से एक है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके पार्टनर ने आपको क्यों ब्लॉक किया। और मैंने इंट्रो में आपको बताया था, ब्लॉक का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि उन्होंने सोशल मीडिया पे आपको ब्लॉक किया, किसी भी लेवल पे आप अपने पार्टनर की तरफ से एक blocked एनर्जीज अगर महसूस कर रहे हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है। और यहाँ पर हम तीन चीज़ें देखेंगे। सबसे पहली चीज़ रीज़न, यानी कि उन्होंने आपको क्यों ब्लॉक किया। सेकंड, उनकी क्या एनर्जीज हैं। थर्ड, उनके क्या नेक्स्ट एक्शन होंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं engagement, courting, love bombing and seduction. और ये चारों ही कार्ड्स कहते हैं कि उनकी लाइफ में कोई और आपके अलावा आया है जिसको लेकर वो बहुत ज़्यादा सीरियस हैं। देखिए एंगेजमेंट का कार्ड बहुत ही क्लियरली या तो कहता है कि उनकी एंगेजमेंट हो गई है या फिर उस डायरेक्शन में चीज़ें रह रही हैं, यानी कि जो भी दूसरा इंसान या तीसरा इंसान मैं कहूँगी उनकी लाइफ में आया है, या हम ऐसा भी कह सकते हैं आपके अलावा जो दूसरा इंसान उनकी लाइफ में आया है उनके साथ इंगेजमेंट या तो उनकी होने वाली है या फिर बातचीत चल रही है, या सिंपली हो सकता है कि वो काफ़ी सीरियस हैं, वो मैरिज एंगेजमेंट से रिलेटेड you know उनके साथ चीज़ों को सोच रहे हैं। एंड यहाँ पे देखिए कोर्टिंग का पीरियड भी कहीं एक कोर्टशिप पीरियड की बात करता है, यानी कि शादी से पहले जब पार्टनर्स एक दूसरे को मिलते हैं तो कहीं you know बहुत एक सीरियस काइंड ऑफ रिलेशनशिप होता है। Serious is not the correct word, मतलब कि जब वो अपने फ्यूचर को लेकर बहुत ज़्यादा श्योर हैं या फिर उसी के बारे में वो सोच रहे हैं, या उन्होंने मन ही मन डिसाइड कर लिया कि भाई इन्हीं के साथ शादी करनी है, इन्हीं के साथ आगे फ्यूचर बिताना है, और उससे पहले जो भी बातचीत होती है या फिर उससे पहले जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे कोर्टशिप पीरियड होता है, एंगेजमेंट होती है, वो उनका रहता हुआ दिख रहा है। फिर से एक चीज़ क्लियर कर दूं, या तो एंगेजमेंट हो गई है या फिर उस डायरेक्शन में चीज़ें मूव कर रही हैं, और अगर नहीं भी उस डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, उन्होंने अपने माइंड मेकअप कर लिया है। एंड यहाँ पे देखिए सिडक्शन का कार्ड कहीं अट्रैक्शन की बात करता है, टेम्पटेशन की बात करता है, थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस की बात करता है। तो यहाँ पे थर्ड पार्टी उस सिनेरियो में नहीं है कि आप दोनों का बहुत अच्छा रिलेशनशिप है और कोई तीसरा आ गया हो। आप दोनों के बीच में हो सकता है कि कुछ टाइम से कुछ इश्यूज, मसले रह रहे थे, क्योंकि यहाँ पे the hangman का कार्ड कहता है कि एक स्टक एनर्जीज आप लोगों के रिलेशनशिप में कुछ टाइम से या काफ़ी टाइम से रह रही हैं, जहाँ पे ना तो चीज़ें आगे बढ़ रही हैं ना ही पीछे जा पा रहे हैं। बहुत कुछ शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करना चाह रहे थे, नहीं कर पा रहे थे। अभी रीज़न सब Pile 3 के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जिनकी वजह से बहुत कुछ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करना चाह रहे थे इस रिलेशनशिप में नहीं कर पा रहे थे। कुछ के लिए लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शन सोसाइटी की तरफ से, रिलीजन की तरफ से, या फिर लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी एक बहुत बड़ी रिस्ट्रिक्शन और लिमिटेशन होता है।
तो देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, किसी भी तरीके की लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस थी या कोई भी और रीज़न रह सकता है, एक स्टक एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर, या फिर इस रिलेशनशिप में एक स्टक एनर्जीज थी। और यहाँ पे द हाई प्रीस्टेस रिवर्स का भी कार्ड कहता है शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं एक दूसरे को लेकर श्योर थे, या फिर एक ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, या तो कुछ आप उनसे छुपा रहे थे या वो आपसे छुपा रहे थे, और बहुत एक मिस्टीरियस सी एनर्जीज आप दोनों के बीच में रह रही थी, इस रिलेशनशिप में रह रही थी। healing हार्ट का कार्ड कहता है कि कहीं ना कहीं एक healing सी आप दोनों के बीच में रह रही थी। हो सकता है पीछे कुछ चीज़ों को लेकर हर्ट हुए हों, कुछ चीज़ों को लेकर एक you know तकलीफ़ भी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने महसूस करी। और यहाँ पे देखिए गर्ल विद अ स्नेक का card, being used, enable boundaries, जो मैंने अभी आपको कहा कि लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस, बाउंड्रीज या तो आप क्रिएट करे हुए थे या उन्होंने क्रिएट करी हुई थी। और हो सकता है कि आपको अभी ऐसी फीलिंग हो रही हो कि आपके पार्टनर ने आपको यूज़ किया, या फिर आपके पार्टनर को हो सकता है आपकी तरफ से ऐसा लगा कि भाई आपने उनको यूज़ किया, तो ये भी एक रीज़न रह सकता है उनकी तरफ से आपको ब्लॉक करने का। और ये ब्लॉक किसी भी लेवल पे रह सकता है, कुछ के लिए लिटरली सोशल मीडिया पे हो सकता है उन्होंने आपको ब्लॉक किया, या फिर कुछ के लिए हो सकता है फिजिकल लेवल पे ब्लॉक किया, यानी कि इतना एक्शन इनिशिएटिव्स उनकी तरफ से नहीं है, और अगर आप लोग बातचीत कर रहे हैं तो मेंटल इमोशनल लेवल पे उन्होंने ब्लॉक किया। एंड देखिए बीइंग चार्म्ड का कार्ड कहता है कि हो सकता है अभी भी बहुत एक अट्रैक्शन आप उनके लिए महसूस करते हैं, आपको ऐसे लगता है कि आप नहीं ओवरकम कर पा रहे हैं। एंड सिडक्शन का कार्ड कहता है कि या तो सिर्फ एक फिजिकल इंटीमेसी, फिजिकल कनेक्ट वो आपके साथ चाहते हैं, या फिर देखिए कोई थर्ड पार्टी या थर्ड पर्सन है। और थर्ड पर्सन फिर से मैं कहूँगी कि हो सकता है कि अभी सिनेरियो में आप ही हों, क्योंकि वो जो भी और इंसान उनकी लाइफ में आया उसके साथ काफ़ी एक सीरियस रिलेशनशिप, सीरियस एक actually for me is a very very negative word, मतलब कॉन्क्रीट रियलिस्टिक रिलेशनशिप चाहते हुए, सोचते हुए दिख रहे हैं, या फिर होता हुआ दिख रहा है। एंड uh, यहाँ पे टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद वो बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, या तो कोई चीज़ टू मच कर रहे हैं या फिर कोई चीज़ टू लेस कर रहे हैं, और आप दोनों के रिलेशनशिप में किसी भी लेवल पे एक बैलेंस नहीं रह पा रहा है। या तो आप उनको कॉल करना चाह रहे हैं या फिर वो कॉल करना चाह तो रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि ऐसा नहीं है कि आपको लेकर कुछ गलत सोच रहे हैं या फिर गलत उनकी भावना है, गलत उनकी इंटेंशन है, आपको लेकर एक्साइटेड हैं, आपको लेकर अच्छी इंटेंशंस हैं, लव कॉल का कार्ड कहता है कि जो भी आप दोनों के बीच में रह रहा हो वो आपको कॉल करना चाहते हैं, आपसे अपनी फीलिंग्स जो भी वो महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपके पार्टनर पॉजिटिव महसूस कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है नेगेटिव महसूस कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है न्यूट्रल महसूस कर रहे हैं। तो जो भी है उसको एक्सप्रेस करना चाहते हैं, या फिर देखिए किसी ने उनको लव एक्सप्रेस किया है, किसी से वो कनेक्ट करे हैं, किसी की तरफ उनका एक अट्रैक्शन बढ़ा है और हो सकता है पहले उनका मैसेजिंग या फिर कॉल्स के थ्रू ही कनेक्शन बना हो। और यस, तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको बहुत क्लियरली बताया कि उनकी अभी अगर हा, हाल फिलहाल हम एनर्जीज देखें, स्टक महसूस कर रहे हैं, कहीं किसी लेवल पे आपको जो भी रियलिटी है वो नहीं बता रहे हैं, एक ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी पर्दादारी है जो आपको नहीं पता है और शायद वो नहीं बता रहे हैं एंड कहीं एक बैलेंस भी नहीं रख पा रहे हैं। और डेफिनेटली देखिए कोई इंसान उनकी लाइफ में आया है जिसको लेकर काफ़ी सीरियस वो रहते हुए दिख रहे हैं। बार बार मैं सीरियस का वर्ड यूज़ कर रही हूँ, serious means concrete realistic level पे उनके साथ अपना रिलेशनशिप आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। और यहाँ पे द स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है हो सकता है कि आपके साथ रिलेशनशिप में वो पीछे डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे या फिर एक नेगेटिविटी किसी भी लेवल पे आ गई थी। और कहीं फिर से मैं कहूँगी एक बहुत बड़ा रीज़न रहता हुआ दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में शायद ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, शायद आप भी खुल के उनको चीज़ें नहीं बता पाते थे और हो सकता है उन्होंने भी किसी लेवल पे चीज़ें छुपाई। या देखिए फिर से मैं कहूँगी या तो आपकी तरफ से ट्रांसपेरेंसी नहीं थी या उनकी तरफ से नहीं थी, ये भी एक बहुत बड़ा मेजर रीज़न आप लोगों के बीच में इश्यूज़ या फिर उनकी तरफ से आपको ब्लॉक करने के लिए रहता हुआ दिख रहा है। एंड अब हम देखें कि नेक्स्ट क्या एक्शंस रहेंगे, तो डायरेक्ट मैसेज का कार्ड कहता है हो सकता है मैसेज के थ्रू बातचीत हो या डायरेक्ट मैसेज करके वो कम्युनिकेट करें, बताएं, लेकिन अभी नियर फ्यूचर में उनकी तरफ से कनेक्शन नहीं रहता हुआ दिख रहा है। वो बहुत इंटरेस्टेड इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं और बहुत होपफुल या फिर पॉजिटिव भी इस रिलेशनशिप को लेकर रहते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे बताएं।